आपके दिल की धड़कन से पता लगता है कि कहीं ना कहीं जो हमारी मांगे हैं वो मांगे सही है और उसको मानना चाहिए मैं आप बात बहुत कम बात आपसे करूगा एक बात मुझे बताईए हम जिन बखीलों ने इस देश को आजाज कराया आज हमें अपनी मांगों के लिए सड़क से उतरना पड़ रहा है इससे बड़ी बात गलत्या हो चक्ति है और कोई सुनेगा नहीं हमारी मांगे क्या है मैं आपको एक बात दो मिनट आप मुझे देंगे मैंने बहुत से नोगों से जानकारी चिलगी और हमारे डिस्ट्रिक और टलू का लेवल पे जो अदालते हैं वहां पर महिलाओ के लिए सोचाले नहीं है इसे बड़ी जबात्या हो चक्ति है यह कौन सा इंफर्स नक्चरा यह हम आए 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 आप जो है हम एक प्रट्रीज निसमख करिये अम आप ते पूछना चाहते हैं कि जो अनुशासन सुनिये जो अब एक जी बताए अगर हम ऑफिसर अब दो कोट है अदालत का हिस्सा है तो हमें सबूलते वहलत जो नहीं कराई जाती हमाएं मैंडिकल फ हमेरा मिशासन बहुत ज़रूरी है हमें हर किसी से प्रावता है कि हमारी मवस्ता को भंग ना करें और भासन में भंग ना करें मैं आपको यह कह रहा था अगर हम ऑफिसर अब तो हमें मैयत्वों नहीं कराई जाती मेडिकल और पेंचल की जबूलत हमारे हमारे अधिकार को ह हमें मिलना चाहिए यही सबसे बड़ा जंगर से दोस्तों हम आज बखील कौम यहाई करती हुई है आपको मैं बताना चाहता हूँ दो बाते आज की हाला आज को समतना बहुत ज़रूरी है और क्या है ऐसे ऐसे कानून बनाए जा रहे हैं जिससे बार एसूशियेशन और बा के बाए याधिव की लोगों को मौह पर वकालत करने के लिए जाज़त दी जा रहे हैं तो मतिल नहीं है किया हम उसको पकेत करेंगे में दो सद्धी का सबाल है हमारे साथ अगर हम सब को हम सब को एक बात मजबूत रहना है हमें किसी के डरने की जरूबत नहीं है हम किसी कभी दोज नहीं कर रहे हैं हम आपको बताना चाहते हैं कि जितनी प्रो हमारी समस्याएं है हमने सारी एक एक चीज को बताया है और उन समस्याओं पर वो करके हमें उस पर हासिर करना हो करना होगा हमारी समस्याओं का सबादान करना होगा हमारी मांगे मंजूर करनी होगी यही हमारा प्रण है आपका बहुत बहुत धन्निवाद झाल